दोस्तों, आज होम लोन देने के लिए बहुत सी प्राइवेट और सरकारी बैंकों के साथ ही साथ फाइनेंस कंपनियां मौजूद है, लेकिन जब बात हाउसिंग फाइनेंस कंपनी से होम लोन लेने की आती है तो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी से होम लोन लेना थोड़ा क्रिटिकल होता है। लगभग हर हाउसिंग फाइनेंस कंपनी की जटिल प्रोसेस और ज़्यादा दस्तावेजों की मांग के कारण बहुत से लोग होम लोन लेने में परेशान होते रहते हैं। लेकिन आज हम आपको बताने वाले हैं भारत की एक ऐसी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी के बारे में जो आपको कम ब्याज पर आसानी से होम लोन देने का दावा करती है। तो यदि आप भी जानना चाहते हैं कि वो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी कौन सी है और होम लोन देने की इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं तो ये वीडियो आपको आखिरी तक जरूर देखना चाहिए, क्योंकि आज की इस वीडियो के माध्यम से हम न केवल इस हाउसिंग फाइनेंस कंपनी के कुछ खास फीचर्स की बात करेंगे, बल्कि होम लोन में लगने वाले डॉक्यूमेंट, ब्याज, चार्जेस के साथ ही साथ यहां से होम लोन लेने की क्या प्रोसेस हो सकती है वो भी इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। और इस वीडियो के आखिरी में आपको ये भी बताएंगे कि इस हाउसिंग फाइनेंस कंपनी से होम लोन के लिए कैसे आवेदन आप कर सकते हैं और आवेदन करते समय आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। तो बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मंगलेश, आप हैं हमारे चैनल पर नो बकवास ओनली फाइनेंस। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी से होम लोन लेने की बात करें तो आज LIC housing finance limited कम ब्याज पर आसानी से होम लोन देने का काम कर रही है। तो सबसे पहले बात करते हैं LIC housing finance limited के होम लोन प्रोडक्ट के बारे में। दोस्तों, LIC housing finance limited देश की बड़ी हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों में से एक है और अपने विभिन्न होम लोन प्रोडक्ट के माध्यम से लोगों को लोन उपलब्ध करा रही है। उन्हीं होम लोन में से एक है LIC home loan. दोस्तों, LIC housing finance limited के LIC home loan की कुछ खासियतों की बात की जाए तो कम ब्याज दर पर आसानी से होम लोन इसकी सबसे बड़ी खासियत है। इसके अलावा कम प्रोसेसिंग फीस के साथ ही साथ होम लोन की पारदर्शी और तेज प्रोसेस भी LIC housing finance limited के होम लोन प्रोडक्ट की बड़ी विशेषताएं हैं। दोस्तों, बात की जाए कि आप यहां से किस-किस काम के लिए होम लोन ले सकते हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नया घर खरीदने, नया घर बनाने, प्लॉट खरीदने तथा उस पर मकान के निर्माण के लिए आप LIC housing finance limited से होम लोन ले सकते हैं। इसके अलावा आप घर के विस्तार, सुधार और इम्प्रूवमेंट के लिए भी यहां से होम लोन ले सकते हैं।
दोस्तों, ब्याज और चार्जेस की बात की जाए तो LIC housing finance limited में हर ज़रूरत के होम लोन के लिए अलग-अलग ब्याज निर्धारित कर रखा है। लेकिन यदि आप किसी भी तरह का होम लोन लेते हैं तो आपको आठ दशमलव चार शून्य से लगाकर दस फीसदी तक का ब्याज यहां देना पड़ सकता है। दोस्तों, यह ब्याज आपकी प्रोफाइल, सिबिल स्कोर, संपत्ति की वैल्यू के साथ ही साथ LIC housing finance limited के होम लोन देने के अपने नियमों पर भी निर्धारित होता है। इसमें समय-समय पर बदलाव भी संभव है। चार्जेस की बात करें तो यहां आपको आपके द्वारा लिए जा रहे होम लोन का जीएसटी शुल्क मिलाकर लगभग आधा फीसदी का चार्जेस प्रक्रिया शुल्क के रूप में देने होते हैं। इसके अलावा लीगल चार्जेस और इंश्योरेंस चार्जेस भी अलग देने होते हैं। तो होम लोन लेने के पूर्व आपको सभी चार्जेस के बारे में जरूर जान लेना चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं कि LIC housing finance limited किसे होम लोन उपलब्ध करा सकती है। तो दोस्तों, जो भी व्यक्ति LIC housing finance limited की पॉलिसी के अनुसार होम लोन लेने के लिए योग्य है उसे यहां से होम लोन आसानी से मिल सकता है। रही बात प्रोफाइल की, तो यदि आप गवर्नमेंट या प्राइवेट जॉब में हैं या आप बिजनेस से जुड़े हैं तो भी आप यहां से होम लोन ले सकते हैं। LIC housing finance limited से होम लोन लेने के दस्तावेजों की बात की जाए तो यहाँ होम लोन लेने के कुछ प्रमुख दस्तावेज लगते हैं। इन दस्तावेजों में आपके केवाईसी, इनकम डॉक्यूमेंट और संपत्ति से जुड़े डॉक्यूमेंट शामिल है। दोस्तों, डॉक्यूमेंट के संबंध में आपकी जानकारी के लिए बता दें कि LIC housing finance limited से होम लोन लेने के डॉक्यूमेंट हर प्रोफाइल, इनकम और संपत्ति के हिसाब से अलग-अलग हो सकते हैं, इसलिए मैंने आपको यहाँ शॉर्ट तरीके से दस्तावेजों की जानकारी दी है। लेकिन यदि आपको डिटेल में इन दस्तावेजों की जानकारी चाहिए तो आप LIC home loan लिखकर कमेंट्स कर सकते हैं। दोस्तों, LIC housing finance limited के होम लोन की खासियत, ब्याज और चार्जेस के साथ ही साथ डॉक्यूमेंट की जानकारी के बाद अब बात करते हैं कि आप यहां से होम लोन लेने के लिए कैसे आवेदन कर सकते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि LIC housing finance limited में होम लोन आवेदन करने का तरीका बहुत ही आसान है। आज देश के लगभग हर शहर में LIC housing finance limited की शाखा मौजूद है। आप सीधे LIC housing finance limited की किसी भी शाखा में जाकर होम लोन के लिए डायरेक्ट आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा आप टोल फ्री नंबर double two double two one seven eight six double zero पर कॉल करके भी अधिक जानकारी ले सकते हैं। इन दोनों के अलावा आप सीधे ऑनलाइन भी यहाँ होम लोन के लिए आवेदन कर सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए आवेदन की डायरेक्ट लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखी है। दोस्तों, सभी जानकारियां मिलने के बाद यदि आप LIC housing finance limited से होम लोन लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है।
पहली की इस वीडियो में मैंने आपको ब्याज, चार्जेस और योग्यता के बारे में बताया है, तो ध्यान रखें होम लोन देने का निर्णय पूर्णतः LIC housing finance limited का अधिकार है। वो आपकी प्रोफाइल, सिबिल स्कोर और संपत्ति के आकलन के आधार पर होम लोन स्वीकृत करती है और इन्हीं आधारों पर ब्याज का निर्धारण भी होता है। तो जब भी आप होम लोन के लिए आवेदन करें, ब्याज, चार्जेस और अन्य चीज़ों की पुष्टि करना आपके लिए ज़रूरी है। दूसरी बात कि इस वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है वो आसान भाषा में समझाने के उद्देश्य से दी है और ये सभी जानकारियां LIC housing finance limited की ऑफिशियल वेबसाइट से ली गई है और LIC housing finance limited समय-समय पर इसमें बदलाव भी कर सकती है। इसलिए यदि आप ये जानकारी वीडियो पब्लिश होने के कई दिनों बाद देख रहे हैं तो सभी जानकारियां एक बार फिर से चेक कर लें। तीसरी और आखिरी जरूरी बात कि इस वीडियो के माध्यम से हम किसी भी बैंक या प्राइवेट फाइनेंस कंपनी या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी या उनके होम लोन प्रोडक्ट का प्रचार या प्रसार नहीं करते और ना ही LIC housing finance limited ने हमें ऐसा करने के लिए स्पॉन्सर किया है। इसलिए किसी भी तरह का शुल्क देने से पहले या होम लोन आवेदन करने से पहले अपने विवेक से निर्णय लेना आपके लिए उचित होगा। तो दोस्तों, ये थी LIC housing finance limited के होम लोन से जुड़ी संपूर्ण जानकारी। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी और अगर हाँ तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें ऐसी ही और ज़्यादा जानकारी लाने का मोटिवेशन मिलता रहता है। इसके अलावा यदि आपका कोई दोस्त या रिश्तेदार भी LIC housing finance limited से होम लोन लेने का सोच रहा है या उसको ज़रूरत है तो उनसे ये वीडियो शेयर करके आप उनकी मदद ज़रूर करें। LIC housing finance limited के LIC HOME LOAN से संबंधित या किसी भी बैंक या फाइनेंस कंपनी के किसी भी लोन को लेकर आपके मन में कोई सवाल है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट्स कर सकते हैं। आखिरी में एक बार फिर रिक्वेस्ट है कि अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दे ताकि ऐसी ही जानकारी आपको लगातार मिलती रहे। अगली बार ऐसी ही किसी नई जानकारी के साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।